Hi guys and welcome back to my channel. तो क्या हाल है आप सबके? I hope आप सब बढ़िया ही होंगे। तो आज हम review कर रहे हैं the all new Bajaj Dominar 250 का। आज इससे related मैं सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगा, इसका माइलेज क्या है, टॉप स्पीड क्या है और कितने की पड़ेगी आपको, और साथ ही मैं बताऊंगा इस सेगमेंट में जो और बाइक्स हैं उनसे क्या ज़्यादा मिलता है इस बाइक में हमें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले बात करते हैं इसके डिज़ाइन के बारे में। सो फ्रंट में आपको फुल एलईडी हेडलैम्प देखने को मिलेगा जो कि एग्जैक्टली सेम है Dominar 400 की तरह। यहाँ पे आपको एलईडी इंडिकेटर्स देखने को मिलेंगे जो कि KTM's की बाइक और Dominar में सेम है। यहाँ पे आपको यूएसडी फोक्स मिलेगा, 37 mm का ट्रैवल है और यहाँ पे आपको मैट फिनिश में कलर देखने को मिलेगा जो कि कलर का नाम है वाइन ब्लैक। और फ्रंट टायर की बात करी जाए तो आपको 17 इंच के अलॉय देखने को मिलेंगे, 100 बाई एट्टी का साइज़ है। Dominar 400 में आपको 110 बाई 70 का साइज़ मिलता था। और यहीं पे डिस्क साइज़ की बात करी जाए तो आपको 300 mm का डिस्क साइज़ मिलेगा। Dominar 400 में आपको 320 mm का डिस्क साइज़ मिलता था। और साइड लुक देखा जाए तो एग्जैक्टली सेम है Dominar 400 से। यहाँ पे आप देख सकते हैं Dominar की बैजिंग और जो इसका टैंक है बिल्कुल सिमिलर है। इसमें आपको 13 लीटर का टैंक मिलता है और जो कि काफ़ी मैसिव है और जो राइडिंग रेंज को काफ़ी बढ़ा देता है। सो इसमें और 55 किलोमीटर का राइड रेंज मिलता है जो कि काफ़ी बेहतरीन है। यहाँ पे आपको 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा जो कि काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। रियर की टायर साइज़ की बात करी जाए तो आपको 17 इंच का अलॉय मिलेगा और जो टायर साइज़ है 130 बाय 70 का है। Dominar 400 में आपको 150 बाय 60 का मिलता है। सो जो मेन डिफरेंस है वो टायर साइज़ में ही है। यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर मिलेगा, डी टू फिफ्टी की बैजिंग मिल जाएगी यहाँ पे आपको। और जो ये वाइन ब्लैक कलर है बहुत ही शाइनी है। और यहीं पे आपको जो दूसरा कलर ऑप्शन मिलता है वो है केयॉन रेड कलर जो कि काफ़ी बेहतरीन लगता है। दोनों ही कलर ऑप्शन काफ़ी बढ़िया बनाए गए हैं। यहाँ पे आप की का दे सकते हैं, इससे आप पीछे की सीट ओपन कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको स्प्लिट सीट का सेटअप देखने को मिलेगा और पीछे ग्रैब रेल मिलेगी। यहाँ पे आपको टैंक पैड मिलेगा
जो कि बहुत ही शानदार लगता है और काफ़ी इसकी पोजीशनिंग भी बहुत बढ़िया है। और जो इसमें आपको सीट मिलेगी वो स्प्लिट सीट का सेटअप मिलेगा। और जो इसकी रियर लाइट है वो बिल्कुल Dominar 400 की तरह है। और मैं गलत नहीं होऊंगा अगर मैं कहूँ ये डुकाटी डीएवल की तरह है इसके पीछे की लाइट। और अगर रियर देखा जाए तो इसका काफ़ी बेहतरीन है, ओवरऑल लुक में काफ़ी बेहतरीन बाइक है ये। और रियर की डिस्क साइज़ की बात करी जाए तो आपको 230 mm का डिस्क साइज़ देखने को मिलेगा। और इसमें आपको डुअल चैनल एबीएस मिलता है।
इस प्राइस पॉइंट में और किसी बाइक में भी आपको डुअल चैनल एबीएस देखने को नहीं मिलता। यहाँ पे आपको डुअल टिप एग्जॉस्ट मिलेगा, जिसकी साउंड काफ़ी बढ़िया है। रियर सस्पेंशन की बात करी जाए तो इसमें आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेगा प्रीलोड एडजस्टमेंट के साथ। और यहीं पे हम इंजन की बात करी जाए तो इसमें आपको 248 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन देखने को मिलता है, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 29.6 bhp and 23.5 Nm of torque. यही इंजन आपको ड्यूक 250 में देखने को मिलेगा। यहाँ टैंक पे आपको एक स्क्रीन मिलेगी जिसमें आपको जितनी भी वार्निंग लाइट्स है वो देखने को मिलेगा। और जो ओवरऑल क्वालिटी है इस बाइक की वो काफ़ी बढ़िया लगी मुझे। यहाँ पे आपको सिंगल पीस हैंडल बार देखने को मिलेगा। लेफ्ट साइड के बटन आपको इंडिकेटर्स और हॉर्न के देखने को मिल जाएंगे। और यहीं पे आप राइट साइड के बटन देखें तो वहाँ पे आपको एक इंजन किल स्विच देखने को मिलेगा और सेल्फ स्टार्ट का बटन मिलेगा। और जो इनकी क्वालिटी है मुझे काफ़ी अच्छी लगी। Bajaj की बाइक्स में ओवरऑल क्वालिटी काफ़ी सही रहती है। और यहाँ पे जो स्क्रीन है वो Dominar 400 जैसी है, बट इसमें एक चीज़ नहीं दे रखी जो कि है गियर पोजिशनिंग इंडिकेटर। बाकी सारे सेम फीचर हैं Dominar 400 के, और जो मुझे लगता है इस सेगमेंट में काफ़ी बढ़िया है ये भी। और अगर इसके माइलेज की बात करी जाए तो इसमें आपको 35 के एम पी एल का माइलेज देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आप ओवरऑल लुक देखें इसका तो काफ़ी शानदार बनाया गया है और Dominar 400 जैसा ही है। बस इसमें एक दिक्कत है, जो इसका वेट है वो काफ़ी ज़्यादा है, 180 के जी, और Dominar 400 का है 187 के जी। अगर इंजन आपने छोटा किया है तो आपको वेट भी कम करना चाहिए ताकि ज़्यादा हैवी ना लगे बाइक चलाते वक्त और ज़्यादा मज़ा आए। बट ओवरऑल जो मुझे लुक है और जो फीचर है काफ़ी बढ़िया लगे। और सेगमेंट में जैसे मैंने बताया इसमें आपको डुअल चैनल एबीएस देखने को मिलता है और इतना बढ़िया लुक देखने को मिलता है, फुल एलईडी सेटअप देखने को मिलता है, वो इस सेगमेंट की इस प्राइस पॉइंट में आपको कोई और बाइक में नहीं मिलेगा। और अगर इसके प्राइस की बात करी जाए तो इसकी प्राइस है one lakh ninety one thousand on road Ghaziabad, जो इस बाइक के लिए मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। ओवर प्राइस नहीं है, अगर आपको लेनी है बाइक तो आप ले सकते हैं। एंड शोरूम की सारी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो मिल ही जाएगी। और यहीं पे मैं इसकी seat height की बात करूं तो उसमें आपको 800 हंड्रेड एम एम की seat height मिलेगी। सो शॉर्ट राइडर को कोई दिक्कत नहीं होने वाली। अगर आपको टूरिंग जाना है और Dominar 400 में ज़्यादा पावर लगती है तो आप इसे श्योरली ले सकते हैं, काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन है, मेरी तरफ से ये रिकमेंडेड है। top speed आपको इसमें 132 किलोमीटर पर आवर्स की मिल जाएगी। सो मैंने काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको इससे रिलेटेड दे दी है। सो इस वीडियो को यही ख़त्म करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करें तो बिना जाना मत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।